नमस्कार दोस्तों, गणपति बप्पा को प्रसन्न करने के, उनसे मनवांछित वरदान प्राप्त करने के लिए बुधवार को उनकी विशेष पूजा करने का विधान है। आप लोगों को हम vinayak chaturthi के विशेष उपाय बताने वाले हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर vinayak chaturthi के दिन कुछ उपाय किए जाएं तो यह विशेष फल देते हैं। इस बार की vinayak chaturthi अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि सावन का माह है और शिव परिवार में गणेश भगवान सबसे प्रिय सदस्य हैं। तो अगर आप भी बप्पा से अपनी मुरादें पूरी करवाना चाहते हैं, अर्जी लगाना चाहते हैं, तो इन उपायों को जरूर अपने जीवन में अपनाएं। vinayak chaturthi का दिन अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। मान्यता है कि अगर आप इस दिन गणेश जी को शतावरी चढ़ाते हैं तो यह जीवन में मानसिक शांति लेकर आती है। इसके अलावा अगर घर में हर समय क्लेश वातावरण रहता हो तो vinayak chaturthi के दिन गणेश जी को गेंदे के फूल से बनी माला जरूर अर्पित करनी चाहिए। इसके बाद वह माला घर के मुख्य द्वार पर बांध देना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा करने से घर का क्लेश भी दूर होता है और घर में सुख शांति का वास रहता है। साथ ही माता लक्ष्मी भी आपके घर आगमन करती हैं क्योंकि वह माला दरवाजे पर टांगी जाती है। आप पूजा के समय गणेश जी को दुर्बा जरूर चढ़ाएं। पांच दुर्वा अवश्य चढ़ाएं और दुर्वा में तीन गांठें होना आवश्यक है, तो तीन गांठ वाली पांच दुर्वा आप जरूर अर्पित करें। अगर आपका किसी पैतृक या फिर अपनी ही किसी संपत्ति को लेकर विवाद चल रहा है तो vinayak chaturthi के दिन उपाय जरूर करें। इसके लिए गणपति बप्पा को चौकोर चांदी का टुकड़ा चढ़ाएं। इसके अलावा अगर किसी गंभीर परेशानी के दौर से गुजर रहे हों तो एक सौ आठ बार ओम गंग गणपताय नमः का जाप का पाठ करें। साथ ही बप्पा से प्रार्थना करें कि वह आपके जीवन को सुखमय बनाए और आपके जीवन की सारी परेशानियां दूर करें। मान्यता है कि यह उपाय गणेश जी की कृपा दिलाने वाला होता है और इससे मनवांछित कामनाओं की पूर्ति भी होती है। आप एक बार यह उपाय जरूर करके देखिएगा। अगर आपके विवाह में कोई दिक्कतें हो रही हैं, आपके विवाह संबंधी बाधा हो रही है, तो vinayak chaturthi के दिन गणेश जी को पांच इलायची और पांच लौंग जरूर चढ़ानी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से आपके विवाह में आ रही रुकावटें दूर हो जाती हैं और आपके शीघ्र विवाह हो जाता है। साथ ही आपके जीवन साथी सर्वगुण संपन्न मिलते हैं। और अगर आपके वैवाहिक जीवन में किसी भी तरह की कोई परेशानी आ रही हो, vinayak chaturthi के दिन गणेश जी के किसी भी मंदिर में जाकर हरे रंग के वस्त्र जरूर चढ़ाएं या फिर हरे रंग का चोला चढ़ाएं। कहा जाता है कि गणपति बप्पा इससे प्रसन्न होते हैं और दाम्पत्य जीवन में प्रेम का संचार होता है, सुख समृद्धि आती है, धन संपदा आती है।
तो दर्शकों, आप लोगों को अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। ऐसे ही छोटे-छोटे उपायों से अगर आपका जीवन सार्थक बन सकता है तो आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर देखिएगा, हमारे वीडियोस को देखिएगा। छोटे-छोटे ऐसे उपाय बताते हैं जो कि आपके करने के में भी आसान होते हैं और इनसे आपका जीवन सुखमय बनता है। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री गणेश, ओम नमः शिवाय।